हमारे स्वर्गीय पिता, आज हमें शारीरिक और आध्यात्मिक रूप से जीवन देने के लिए हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। पिता, हम यहाँ एक हृदय से एकत्रित हुए हैं, जिसे आपके प्रेम और आपकी इच्छा की गहराई और गहनता को समझने की आवश्यकता है, जो सातवीं आज्ञा के माध्यम से प्रकट होती है। पिता, कृपया आज सुबह हमारे हृदय को नम्र करें, ताकि हम आपके सारे प्रेम, सारे पोषण, सारे साहस और सारी शक्ति को अवशोषित कर सके, ताकि हम इस दुनिया में मेमने की सच्ची शुद्ध दुल्हन के रूप में आगे बढ़ सकें। हम आपका धन्यवाद करते हैं और हम इस समय को आपको आपके शक्तिशाली हाथों में सौंपते हैं। यीशु के नाम पर हम प्रार्थना करते हैं, आमीन। <clears throat> तो हम दस आज्ञाओं में से सातवीं आज्ञा का अध्ययन कर रहे हैं और सातवीं आज्ञा कहती है कि व्यभिचार मत करो। हम इतिहास मुक्ति के इतिहास श्रृंखला की सातवीं पुस्तक पर आधारित अध्ययन कर रहे हैं, जिसे रेवरेंड अब्राहम पार्क ने लिखा है, और हम वास्तव में इन दस आज्ञाओं में गहराई से उतर रहे हैं। आज हम पवित्र शास्त्र के बारे में, माफ़ कीजिएगा, आज हम पवित्र वस्त्र के बारे में अंतिम घंटे से शुरू करने जा रहे हैं। और जैसा कि हमने पहले प्रकाशित वाक्य अध्याय 21 और 22 में देखा था, हम उद्धारक इतिहास की पूर्णता और मेमने की सच्ची दुल्हन के उद्भव को देखते हैं और मेमने की दुल्हन इस विशेष वस्त्र को पहनती है, विवाह का वस्त्र। आ, सभी विश्वासी जानते हैं कि हमें अंतिम दिनों में मेमने के इस महान विवाह में शामिल होने के लिए भोज का वस्त्र या विवाह का वस्त्र पहनना चाहिए। इसलिए मुझे यह जानकर बहुत आश्चर्य हुआ कि सातवीं आज्ञा वास्तव में पवित्र वस्त्र से संबंधित है और उम्मीद है कि आज हम और अधिक विशिष्ट रूप से देख पाएँगे कि कैसे यह आज्ञाएँ या व्यभिचार ना करना मेमने की शुद्ध दुल्हन के लिए तैयार करती है और यह हमारे पवित्र वस्त्र से कैसे संबंधित है, जैसे हमें अंत समय में पहनना चाहिए। तो अब यह विशिष्ट नियमों के बारे में है और पिछले सप्ताह हमने वास्तव में देखा कि कैसे दो स्थान हैं जहाँ दस आज्ञाओं में सात सातवीं आज्ञाएँ दिखाई देती हैं और इसलिए निर्गमन बीस का चौदह और व्यवस्था विवरण पाँच का अठारह और ये आयत वास्तव में सातवीं आज्ञा के विशिष्ट नियमों में विस्तार का विवरण देते हैं। तुम व्यभिचार ना करना।
हमने वास्तव में पिछले सप्ताह चार विशिष्ट नियमों का अध्ययन किया था, तो आइए पिछले घंटे की संक्षिप्त जांच करें, बस अपनी याददाश्त को ताज़ा करने के लिए। <clears throat> हमने देखा कि कैसे अनाचारणपूर्ण विवाह पर प्रतिबंध था, विवाह की पवित्रता और शुद्धता का संरक्षण और तीसरा यौन अपराधों की रोकथाम के बारे में विशिष्ट कानून और चौथा ईर्ष्या का कानून। मुझे उम्मीद है कि आपको यह सब याद होगा। और इसका निष्कर्ष यह है, ईश्वर चाहता है कि हम अपनी पवित्रता के बारे में सचेत रहें और हमने यह भी देखा कि ईश्वर का इरादा विवाह के भीतर इस पवित्रता और विश्वास को रखना है, क्योंकि यह हमारे समाज और हमारे राष्ट्र में परिवार में उचित व्यवस्था के सी उचित व्यवस्था से सीधे संबंधित है। तो आइए हम याद रखें कि हमारे विवाह में हम सीधे हमारे राष्ट्र की शक्ति के परिणाम से संबंधित हैं, जो हमारे ईश्वर के लिए पुजारी के पवित्र साम्राज्य के रूप में है। इसलिए आप बहुत खास हैं, आपका विवाह बहुत खास है, आपका परिवार इस कारण से ईश्वर की दृष्टि में बहुत कीमती है। और हमने इन विशिष्ट कानूनों के माध्यम से यह भी देखा कि विवाहित जोड़े के लिए आध्यात्मिकता और हमारी शारीरिक भलाई दोनों ही शुद्धता हमारे अपने जीवन जितनी ही महत्वपूर्ण है। और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि शुद्धता के संबंध में आपसी विश्वास और पारदर्शिता कैसे होनी चाहिए। और हमने ईर्ष्या के नियम को भी देखा और यह कैसे हमारी कमजोरियों और सीमाओं के बारे में परमेश्वर की समझ को दर्शाता है, क्योंकि हम तब संदेह करना शुरू करते हैं जब चीज़ें उतनी दिखाई नहीं देती। इसलिए यह नियम अस्पष्ट संदेहों को रोकता है जो विवाह के भीतर आपसी विश्वास और पारदर्शिता को नष्ट कर सकते हैं। और हमने यह भी देखा कि कैसे परमेश्वर पाप को तब भी उजागर कर सकता है जब कोई सबूत ना हो और वह निश्चित रूप से उस पर अपना निर्णय सुनाता है। और इसलिए हम निश्चिंत हो सकते हैं और हमें आ, अब एक दूसरे के बारे में संदेह नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारा परमेश्वर वहाँ है। वह हमारी समस्याओं को सुनने के लिए वहाँ है। वह उस पति के दिल को भी सांत्वना देने के लिए वहाँ है जो अपनी पत्नी की शुद्धता के बारे में संदेह में है और वह चीज़ों को स्पष्ट करने में सक्षम है। सबसे पहले हमें यह याद रखना चाहिए कि यह आज्ञा वास्तव में हमें सिखाती है।
व्यभिचार ना करें। हमारे सच्चे पति हमारे निर्माता के अलावा किसी और से नहीं आता और इसलिए यह आज्ञा वास्तव में हमारे पिता के प्रेम और उनकी देखभाल और हम में से हर एक को उनकी शुद्ध शुद्ध दुल्हन के रूप में उनके चुनाव और हम सामूहिक रूप से नए यरूशलेम का निर्माण कैसे करते हैं को व्यक्त करती है। तो चलिए इसे ध्यान में रखते हुए हम अपने अगले नियम पर चलते हैं। तो हमारे पिछले सप्ताह की चर्चा का सारांश यह है कि हमारे सच्चे पिता ईश्वर की दृष्टि में कुछ भी नहीं बच सकता। तो इसे ध्यान में रखते हुए चलिए वास्तव में अपने अगले नियम पर चलते हैं। तो ईश्वर ने व्यभिचार से सख्ती से निपटा। क्यों? क्योंकि हमें हमारे बीच उसका निवास स्थान शामिल है। वह हमारे साथ रहना चाहता है और वह चाहता है कि हमारी उपस्थिति एक साथ पूर्ण शुद्धता में बनी रहे। तो पांचवा नियम वैश्या कहे जाने वाले पुरुष और महिला का निषेध है। अब ईश्वर ने इज़राइल में पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए वैश्यावृत्ति को सख्ती से प्रतिबंधित कर दिया और यह हमें बताता है कि ईश्वर के चुने हुए लोगों में भी ये घटनाएँ होती थी। ऐसा इसलिए है क्योंकि इज़राइल के आसपास के राष्ट्रों के धर्मों ने इन पुरुषों और महिला वैश्याओं और यौन अनुष्ठानों का इस्तेमाल किया और वे यह कहते हुए इसका इस्तेमाल करते हैं कि वे अपने देवताओं से मिलना चाहते हैं और इसलिए इन वैश्याओं को मंदिर की वैश्याएँ कहा जाता था और इसमें पुरुष और महिला दोनों शामिल होते थे। इसलिए वे मंदिर और वैश्याएँ हैं। और यहाँ तक कि यहूदा के लोगों ने भी परमेश्वर के मंदिर में वैश्या कहलाने वाले पुरुषों के लिए उनके आनंद के लिए एक घर बनाया था। इसलिए आप देख सकते हैं कि वे पहले से ही अपने आसपास जो कुछ भी हो रहा था उसे अपने परिवेश में ढाल रहे थे और यह एक राष्ट्रीय बात थी। यह हमें याद दिलाता है कि हम भी उसी वातावरण में रह रहे हैं। हमारे चारों ओर वही सांसारिक प्रभाव है। और आप दूसरा राजा के अध्याय तेईस के साथ में देखते हैं, उसने पुरुष पंथ वैश्याओं वैश्याओं के घरों को भी तोड़ दिया जो प्रभु के भवन में थे। महिलाएँ अशेरा मूर्ति पूजा के लिए पर्दे बुन रही थी। और ये प्रथाएँ राजा रोहबाम के शासनकाल में प्रचलित थी, जो सुलेमान का पुत्र था। जैसा कि हम पहले राजा 24 के माफ़ कीजिएगा 14 के 24 में देखते हैं, साथ ही अबियाम और आसा के अधीन। पहला राजा पंद्रह का बारह और अध्याय बाईस का छतालीस में देखते हैं। अब ये यहोशिया के समय में उसके सुधार के माध्यम से अस्थायी रूप से गायब हो गया। लेकिन हम बाद में देखते हैं कि जब भविष्यवक्ता होशे इसके बारे में बात करते हैं, उसने अपने समय के लोगों पर आरोप लगाया जो बिना किसी दोष के व्यभिचार में लिप्त थे और उसने उन पर परमेश्वर के भयंकर न्याय की भविष्यवाणी की। यह होशे चार के ग्यारह से उन्नीस में है और हम यहाँ देखते हैं कि वैश्यावृत्ति की भावना ने उन्हें भटका दिया है। यह एक राष्ट्रीय घटना थी। इसका मतलब यह नहीं है कि हम इससे अछूते हैं। तो हम पुरुष और महिला वेश्यावृत्ति के बारे में देख सकते हैं और कृपया याद रखें कि यह केवल शारीरिक पुरुष और महिला वेश्यावृत्ति नहीं है, यह आज शारीरिक और आध्यात्मिक दोनों तरह से हो रहा है। इन स्थितियों या घटनाओं ने परिवार की यौन नैतिकता को कमज़ोर कर दिया है, जो समाज एक बुनियादी, समाज का एक बुनियादी निर्माण खंड है, परमेश्वर का राज्य। ऐतिहासिक रूप से हम देखते हैं कि इसने परमेश्वर के मंदिर को कैसे भ्रष्ट किया है और इसने निर्दोष लोगों के विश्वास की जड़ को हिला दिया है। वास्तव में यह अतीत में एक बड़ी चेतावनी थी और आज हमारे कलीसियाओं के लिए भी एक बड़ी चेतावनी है। आज कलीसिया के पादरी और मंडली के बीच कई लोग अतीत के अन्य समयों की तरह आस्था रखने का दिखावा करते हैं, लेकिन वास्तव में भ्रष्ट मन अनैतिक कर्मों से भरे हुए हैं, जो वैवाहिक जानवरों की तरह कामुक सुखों की तलाश और प्यास से भरे हुए हैं। यह वास्तव में सातवीं पुस्तक में रेवरेंड अब्राहम पार्क के कथन से सीधा उदाहरण है। इसलिए हमें रहस्योद्घाटन अध्याय दो की ओर ले जाता है, जो इस तरह की भ्रष्टता के खिलाफ परमेश्वर की चेतावनी है। आइए इसे एक साथ पढ़ें। इसलिए अब मैं उसे पीड़ा की शैया पर डालने ही वाला हूँ तथा उन्हें भी जो उसके साथ व्यभिचार में सम्मिलित हैं, ताकि वे उस समय तक गहन पीड़ा का अनुभव करते रहें जब तक कि वे उसके साथ किए गए अपने बुरे कर्मों के लिए मन न फिराएँ। मैं महामारी से उनके बच्चों को मार डालूँगा और सभी कलीसियाओं को यह पता चल जाएगा कि मैं वही हूँ जो लोगों के मन और उसकी बुद्धि को जानता है। मैं तुम सब लोगों को तुम्हारे कर्मों के अनुसार दूँगा। देखिए, वह अंतिम दिनों में सभी कलीसियाओं को अपना बयान दे रहा है। यह यह अब के बारे में है और यह हमें ईर्ष्या के नियम उसके परिणाम की याद दिलाता है। तो इसके साथ चलो वस्त्र के चारों कोने पर लटकन लटकाने की अगली आज्ञा पर चलते हैं। तो यह वास्तव में हमें पवित्र और दंडित रखने पर परमेश्वर का साधन है। वस्त्र के चारों कोनों पर लटकन लटकाने की परमेश्वर की आज्ञा ये बहुत ही उल्लेखनीय है, क्योंकि सातवीं आज्ञा के विशिष्ट नियम के माध्यम से जो कहता है कि व्यभिचार न करें, परमेश्वर हमें क्या पहनना चाहिए इस पर निर्देश देता है, हमारे वस्त्रों के आकार और रूप पर भी, क्योंकि यह एक विशेष वस्त्र है जिसे उसके समर्पित लोगों के अलावा किसी और द्वारा नहीं पहना जाना चाहिए। इसलिए अब जब हम समर्पित लोगों को सुनते हैं तो हम तो हमें परमेश्वर की शुद्ध दुल्हन की याद दिलानी चाहिए। इसलिए विशेष रूप से यह विशेष आज्ञा घर के बाहर पहने जाने वाले वस्त्रों के बारे में है, न कि घर के अंदर पहने जाने जाने वाले वस्त्रों के बारे में। तो यह इस बारे में है कि हम बाहर क्या पहनते हैं। इसलिए उद्देश्य केवल यह नहीं था कि हम कैसे दिखते हैं, यह केवल बाहरी उपस्थिति के लिए नहीं है कि यह वाचा के लोगों को उनकी पवित्र पहचान और उनके दिव्य मिशन की याद दिलाता था। जब भी उन्होंने अपना लबादा पहना था या जब भी हम एक दूसरे के लबादों को देखते हैं, इसलिए जब भी मैं इसे पहनता हूँ तो मुझे अपने परिधानों की याद आती है और मैं कौन हूँ और मेरे मिशन क्या है। साथ ही जब हम आज एक दूसरे को देखते हैं तो हम तो हमें याद दिलाया जाता है कि हम कौन हैं। इसलिए यह पहनने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण परिधान है। वास्तव में शुक्र है कि रेवरेंड अब्राहम पार्क ने वास्तव में सातवीं पुस्तक में इसे विस्तार से समझाया है और मुझे यकीन है कि आपने यह छवि देखी होगी। इसे एक साधारण लबादा कहा जाता है। तो यह साधारण लबादा है और आमतौर पर चौकोर आकार का होता है। इसलिए यह स्पेनिश शब्द में इसे पोंचो कहा जाता है या ये पोंचो की तरह है। यह आज आ, उनके लिए एक प्रार्थना शॉल की तरह है, लेकिन यह वही है जो उन्होंने वास्तव में पहना और विशिष्ट नियमों के माध्यम से परमेश्वर ने अपने लोगों को दो प्रकार की सामग्रियों से बने हुए वस्त्र पहनने से मना किया। आप ऊन और लिनन को एक साथ नहीं मिला सकते। यह लेव्य व्यवस्था अध्याय 19 और व्यवस्था विवरण 22 में है। इसलिए व्यवस्था विवरण 22 का 11 कहता है, तुम ऊन और लिनन को एक साथ मिलाकर सामग्री नहीं पहनोगे। तो यह केवल किससे बना था? ऊन।
तो जैसे रेशम ऊन का हिस्सा है। तो अब यह वास्तव में दिन के दौरान पहना जाने वाला शॉल या लबादा था, लेकिन रात में कंबल के रूप में काम आता है। तो यह चौकोर कपड़े में एक टुकड़े से बना एक वस्त्र है। यह ऊन से बना है और इसे रात में कंबल के रूप में उपयोग किया जाता है। इसलिए व्यवहारिक रूप में व्यवहारिक रूप से वे इसे चौबीस घंटे और सातों दिन पहने रहते हैं। तो यह ऐसा दिखता है और वे चीज़ें और वे इसे चीज़ों को ले जाने के लिए एक आवरण के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं। इसलिए यदि आप इस जगह पर चार लटकन देखें और व्यवस्था विवरण 22 का 12 यह कहता है, तुमने अपने पहने जाने वाले चोगे के चारों कोनों पर फूंदने लगाने चाहिए। अब हिब्रू में लटकन शब्द गादील से आता है। यह शब्द गादाल से लिया गया है, जिसका अर्थ है घुमाना, क्योंकि लटकन मुड़े हुए हैं, धागों से बने हुए होते हैं। अब लेकिन गिनती अध्याय पंद्रह का अठतीस में आप देख सकते हैं, इज़राइल के लोगों से बातें करो और उन्हें यह कहो, मैं तुम लोगों को कुछ अपने आदेशों को याद रखने के लिए दूँगा। धागे के कई टुकड़ों को एक साथ बांधकर उन्हें वस्त्रों के कोने पर बांधो। एक नीले रंग का धागा हर एक ऐसी गुच्छियों में डालो। तुम इन्हें अब से हमेशा के लिए पहनोगे, तो यह हमेशा के लिए है। इसीलिए आज भी हम यह हम पर लागू होता है, जैसा कि सांसारिक यहूदियों में सच है। कृपया रंग पर ध्यान दें, नीला। इस आयत में लटकन का अलग शब्द है। इसे हिब्रू में तिस्तित कहा जाता है। गादील की तरह ये लटकन फूल के आकार के आभूषण थे। त्सित्सित वास्तव में अधिक उल्लेखनीय है, क्योंकि यह लबादे के कोने पर फूल के आकार का आभूषण है, जो दर्शाता है कि कानून जीवन का फूल है। कानून जीवन का फूल है। मैं प्रार्थना करता हूँ कि हम जीवन के इस फूल के सजे हों, इस फूल से सजे हों। आमीन। क्योंकि क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि हमारे पिता परमेश्वर हमसे कितनी इच्छा रखते हैं कि हम उनकी दुल्हन के रूप में तैयार रहें, और वह हमें यह लबादा पहनने की आज्ञा देते हैं, और वह हमें चारों कोनों पर यह लटकन बनाने की आज्ञा देते हैं, ताकि हमें याद रहे कि हम उनके कानून जीवन के फूल को पहन रहे हैं। तो आइए हम वास्तव में इस त्सित्सित को थोड़ा और करीब से देखें। तो कृपया इस शब्द पर ध्यान दें, यह हिब्रू वर्णमाला है।
हिब्रू शब्द त्सित्सित का संख्यात्मक मान 600 है। आपको याद है कि प्रत्येक वर्णमाला एक संख्यात्मक मान रखती है। तो यहाँ हमारे संदर्भ के लिए एक तालिका है। तो आप देख, देखते हैं कि सादी नब्बे है, संख्यात्मक मान नब्बे है। यहाँ योद संख्या दस है और यहाँ हम ताऊ देखते हैं जो चार सौ है। तो नब्बे जमा दस जमा नब्बे जमा दस जमा चार सौ वास्तव में छः सौ है। इतना ही नहीं, तार की आठ अतिरिक्त किस्में हैं। तो आप देखते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ क्वार्ट मुड़े हुए थे और उन्हें पाँच बार गांठ दिया गया था। पहली गांठ, दूसरी गांठ, तीसरी गांठ, चौथी गांठ और पांचवी गांठ। तो आप देख सकते हैं कि यह आठ जमा पाँच है, तेरह। तो आठ जमा पाँच गांठें तेरह है। इसका मतलब कि पूरा लटकन 613 के संख्यात्मक मान का प्रतीक है। शब्द त्सित्सित यह 600 है और आठ किस्में और पाँच गांठें एक साथ 613 है, जो कानून के 613 लेखों से मेल खाती है। तो त्सित्सित और मान 613 परमेश्वर के वचन की याद दिलाता है और यह हमें हमारे परमेश्वर के सभी नियमों का पालन करने के लिए प्रेरित करता है। व्यवस्था विवरण अध्याय 22 के 12 में याद है, परमेश्वर खुद को ढकने के लिए यह लबादा बनाने की आज्ञा देता है। यह कितना बढ़िया है। हम इसे कमज़ोर, हम इतने कमज़ोर इंसान हैं, हम इतने भुलक्कड़ प्राणी हैं, फिर भी परमेश्वर हमारी सभी कमियों और हमारी सभी खामियों को ढकना चाहते हैं। और वह हमें किससे ढकना चाहते हैं? भाइयों और बहनों, परमेश्वर आज हमें किस से ढकना चाहते हैं? अपने वचन से, अपनी आज्ञाओं से, ताकि वह हमें अपने वचन के पुरुष और स्त्री में बदल दे। हालेलुया। कृपया जान लें कि यह परमेश्वर का इरादा है। यह वह अच्छा उद्देश्य है जिसके लिए आपको बुलाया गया है और वह तब तक करना बंद नहीं करेगा जब तक वह हमें बुलाने के अपने इरादे को पूरा नहीं कर लेता। आमीन। तो एक और अद्भुत बात है, आश्चर्यजनक रूप से यह लबादा एपोद के पुजारी के लबादे जैसा दिखता है। यह एपोद एक लबादा सिर्फ साधारण पुजारी द्वारा नहीं पहना जाता, यह सिर्फ उच्च पुजारी के लिए एक विशेष वस्त्र था। तो आप देख तो आप देखिए, यह बहुत ही समान है। हम जानते हैं कि एपोद एक या यह लबादा एक टुकड़ा है और ऊन से बना है। यह ऊन का बुना हुआ काम है और याद रखें कि यह त्सित्सित की तरह फटने से बचाने के लिए उद्घाटन की तरह था। बीच में अनार के साथ एक नियमित अंतराल पर सोने की घंटी भी लटकाई जाती है। इसके अलावा यह कहता है कि इसके ऊपर से नीचे तक एक टुकड़े से बुना गया था। इसलिए नीले रंग की डोरी इजरायलियों को उनकी पहचान याजक के राज्य के रूप में हमारी पहचान की याद दिलाती है। आमीन। तो हम जो पहनते हैं वह वास्तव में निर्धारित करता है कि हम क्या करते हैं। मेरा मतलब है कि स्विमिंग सूट भी एक ऐसा परिधान है जिसे आप बह, बाहर, जिसे आपको बाहर पहनना होता है, लेकिन आप स्विमिंग सूट पहनते हैं तो आप जाकर पढ़ा नहीं सकते। जब आप तैराकी कर रहे होते हैं तो आपका स्विमिंग सूट पहनना ज़रूरी होता है। जब आप पूरा सूट पहनते हैं या जब आप स्वेटशर्ट पहनते हैं तो हमारा व्यवहार अलग होता है। इसलिए कृपया याद रखें कि जब परमेश्वर हमें एक लबादा पहनाना चाहते हैं तो वह हमसे क्या चाहता है, परमेश्वर हमसे कैसा व्यवहार करवाना चाहता है, आइए इसे याद रखें। यहाँ परमेश्वर संख्या अध्याय पंद्रह में कहता है, माफ़ कीजिएगा, गिनती अध्याय पंद्रह, तुम लोग इन गुच्छियों को देखते रहोगे और यहोवा ने जो आदेश तुम्हें दिया है उन्हें याद रखोगे, तब तुम आदेशों का पालन करोगे, जैसा कि तुम खुद को देखते हैं और जैसा कि आप अन्य लोगों के लबादे को देखते हैं। यह याद रखना कि प्रभु की सभी आज्ञाएं हैं। इसलिए मैं खुद को वचन की याद दिला रहा हूँ। आप भी मुझे प्रभु के वचन की याद दिलाएं ताकि हम उनका पालन कर सकें। यह एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हमें एक दूसरे को परमेश्वर के वचन का पालन करने में अपने दिल और अपनी आँखों का अनुसरण न करने की याद दिलानी चाहिए। और यह महत्वपूर्ण हिस्सा है जिसके बाद आप वैश्यावृत्ति करते हैं। याद रखें कि बाइबल में वैश्यावृत्ति के लिए दो शब्द हैं और परमेश्वर ने वैश्यावृत्ति के पेड़ के बारे में बात करने के लिए जो विशिष्ट शब्द चुना वह शब्द था जाना। और वह कहता है जब हम अपने दिलों का अनुसरण करते हैं तो हम अपनी आँखों का अनुसरण करते हैं, तो हम उसके विरुद्ध वैश्यावृत्ति करते हैं। इसके लिए फिर से परमेश्वर कहता है कि कृपया इस लबादे को लटकन के साथ पहने ताकि आप मुझ, मुझे याद रख सकें और मेरी सभी आज्ञाओं का पालन करना याद रख सकें और मेरे लिए पवित्र बन सकें।
आप देखिए, मुझे हमारे संस्थापक पादरी के बारे में याद है। वह इस परिदृश्य में वचन को बिल्कुल उसी तरह दोहराने की अपनी क्षमता के लिए बहुत विशिष्ट था। यदि वह इसके बारे में सौ बार बात करते थे तो हर सौ बार शुरू से अंत तक बिल्कुल वैसा ही होता था। और पहले तो हम सोचते हैं, ओह, वह खुद को क्यों दोहराते हैं? आ, मैंने यह पहले भी सुना है। कभी-कभी हम उसकी पंक्तियों को समझ भी नहीं पाते क्योंकि हमने इसे कई बार सुना है। इसलिए जब मैंने इस लटकनों को देखा तो मुझे याद आया कि हम कितने कमज़ोर हैं, हम कितने भुलक्कड़ हैं। हम परमेश्वर का वचन सुनते हैं लेकिन हम इसे हर समय भूल जाते हैं क्योंकि हम कमज़ोर हैं। हम वचन जानते हैं लेकिन हमारे पास इसका पालन करने की शक्ति नहीं है। और परमेश्वर जानता है, हमारा पिता हमारी कमजोरियों को जानता है और वह हमें हर बार ठीक उसी तरह बार बार याद दिलाता है। यहाँ तक कि वह हमें अपने वचन की याद दिलाने के लिए ये लटकन देगा। आइए हम इसे याद रखें और प्रार्थना करें और स्वीकार करें। हाँ, हम कमज़ोर हैं। मैं आपसे सहमत हूँ। हमें आपके वचन को रखने और करने की शक्ति नहीं है, इसलिए कृपया हमारी मदद करें। कृपया हमें अपनी आध्यात्मिक मूर्ति पूजा से रोकें ताकि हम आपके राज्य के लिए इस शुद्ध परिवार को बनाए रख सकें। आमीन। यीशु के दिनों में धार्मिक नेता प्रदर्शन करने के लिए इन लटकनों को बहुत बड़ा बनाते थे और वे लटकनों के इच्छित उद्देश्य के लिए उन्हें विकृत कर देते थे। और यीशु ने पाखंड की ओर संकट संकेत किया और उन्हें सात बार श्राप दिया और उन्हें फटकारा और उनका न्याय किया, और यह सब मत्ती अध्याय तेईस में है। इसलिए हम वास्तव में इन आयतों पर जाएँगे। हालाँकि हमारे पास समय कम है, लेकिन मुझे लगा कि बाइबल में इन आयतों को पढ़ना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आइए मत्ती अध्याय तेईस खोलें। यहाँ यीशु कहते हैं कि फरीसी, शास्त्री वे पवित्र याजक हैं। याद रखें कि यह केवल धार्मिक नेताओं के बारे में बात नहीं कर रहा है। हमें एक पिता के राज्य के नेता के रूप में बुलाया गया है। आमीन। तो आइए इस संदेश को अपने दिल में अपना संदेश बना लें। वे अच्छे कर्म इसलिए करते हैं कि लोग उन्हें देखें। वास्तव में वे अपने ताबीज़ों और पोशाकों की झालरों को इसलिए बड़े से बड़ा करते हैं ताकि लोग उन्हें धर्मात्मा समझें। वे उत्सवों में सबसे महत्वपूर्ण स्थान पाना चाहते हैं। आराधनालयों में उन्हें प्रमुख आसन चाहिए। बाजारों में वे आदर के साथ नमस्कार करना चाहते हैं और चाहते हैं कि लोग उन्हें रब्बी कहकर संबोधित करें। इसलिए यीशु कहते हैं, अरे कपटी धर्मशास्त्रियों और फरीसियों, तुम्हें धिक्कार है। तुम लोगों के लिए स्वर्ग के राज्य का द्वार बंद करते हो। न तो तुम स्वयं उसमें प्रवेश करते हो और न ही उनके ज्ञान दे, उन्हें ज्ञान देते हो जो प्रवेश के लिए प्रयत्न, माफ कीजिएगा, न तुम स्वयं उसमें प्रवेश करते हो और न ही उनको जाने देते हो जो प्रवेश के लिए प्रयत्न कर रहे हैं। जब हम परमेश्वर के न्याय, दया और विश्वास योग्यता को भूल जाते हैं तो लटकन को बड़ा करने का मतलब है। लेकिन ये वे चीज़ें हैं जो आपको दूसरों की अपेक्षा किए बिना करनी चाहिए। हाँ, दशमांश बहुत महत्वपूर्ण है। आ, कानून हमें बताता है कि दशमांश का आदेश देता है। कानून हमें दशमांश देने का आदेश देता है, लेकिन हम न्याय, दया और विश्वास योग्यता की उपेक्षा नहीं कर सकते। अरे कपटी यहूदी धर्मशास्त्रियों और फरीसियों, तुम्हें धिक्कार है। तुम अपनी कटोरियों और थालियाँ बाहर से ही तो धोकर साफ करते हो, पर उनके भीतर जो तुमने छल कपट या अपने लिए रियासत में पाया है, भरा है। अरे अंधे फरीसियों, पहले अपने प्याले को भीतर से मांजो, ताकि भीतर के साथ वह बाहर से भी स्वच्छ हो जाए। आइए हम पिता से प्रार्थना करें। हाँ, कृपया हमारे प्याले को अंदर से साफ अंदर से साफ करें ताकि हम उसकी महिमा के लिए बाहर से साफ रह सकें। आमीन। अरे कपटी यहूदी धर्मशास्त्रियों और फरीसियों, तुम्हें धिक्कार है। तुम लिपि पुती सम, आ, समाधि के समान हो, जहाँ जो आ, बाहर से तो सुंदर दिखती है किंतु भीतर से मरो मरे हुए हड्डियों और हर की तरह अपवित्रता से भरी होती है। ऐसे ही तुम बाहर से तो धर्मात्मा दिखाई देते हो, किंतु भीतर से छल कपट और बुराई से भरे हुए हो। आप देख सकते हैं कि यीशु हमारे दिलों को देख रहा है। इसलिए आज बाइबल अध्ययन करने के बाद आइए कुछ पलों के लिए प्रार्थना करें और अपने प्रभु से अपनी कमजोरियों को स्वीकार करें और कैसे हम कभी-कभी यीशु के समय के इन शास्त्रियों और फरीसियों की तरह व्यवस्था का उल्लंघन करते हैं। इसलिए आज भी हम जो बाहरी वस्त्र पहनते हैं उसका महत्व बहुत स्पष्ट है। व्यवस्था ने इजरायलियों को लटकन दिए ताकि उन्हें परमेश्वर के वचन की याद दिलाई जा सके और उनकी पहचान उनके लोगों के रूप में हो, न कि केवल उनके लोगों के रूप में बल्कि उनकी दुल्हन के रूप में। इसी तरह आज हमारे बाहरी वस्त्र भी परमेश्वर के वचन की सुगंध को फैलाएँ। दूसरे शब्दों में हमारा विश्वास और हमारे परमेश्वर की कृपा। आमीन। आइए दूसरा कुरिन्थियों अध्याय दो पद पंद्रह से सोलह की ओर मुड़ें। आइए इसे एक साथ पढ़ें। यह परमेश्वर का हृदय है, हमारे लिए उनकी इच्छा है। वह कहता है, क्योंकि उनके लिए जो भी उद्धार की राह पर हैं और उनके लिए जो भी विनाश के मार्ग पर हैं, हम मसीह की परमेश्वर को समर्पित मधुर भीनी सुगंधित रूप हैं। किंतु उनके लिए जो विनाश के मार्ग पर है, यह मृत्यु की ऐसी दुर्गंध है जो मृत्यु की ओर से ओर ले जाती है, पर उनके लिए एक उद्धार के मार्ग पर बढ़ रहे हैं। यह जीवन की ऐसी सुगंध है जो जीवन की ओर अग्रसर करती है, किंतु इस काम के लिए सुपात्र कौन है? हमारे परमेश्वर के लिए मसीह की यह सुगंध कौन बन सकता है? कौन वही सुगंध बिखेर सकता है जो यीशु ने परमेश्वर के लिए बिखेरी थी? आइए याद रखें, जब वस्त्र उतार दिया जाता है तो हम नग्न और भयभीत हो जाते हैं और मुक्ति के इतिहास इस बात की पुष्टि करता है। जो वास्तव में महत्वपूर्ण है वह है हमारे आंतरिक स्व का अदृश्य वस्त्र जो वचन का वस्त्र है, लेकिन यह लबादा उतार दिया जाता है। जब हमारे वचन का वस्त्र उतार दिया जाता है तो हम जो सामना करते हैं वह नग्नता और आतंक है। जब हमारा लबादा उतार दिया जाता है तो हम आदम की और हव्वा की तरह अपराधियों या भगोड़ों से अलग नहीं होंगे। पाप करने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि वे नग्न थे और वे भयभीत हो गए। और रेवरेंड अब्राहम पार्क लोगों की शर्म और शर्म की ओर इशारा करते हैं जब उन्हें बिना जब उन्हें बंदी बना लिया जाता है। और ये आयतें काफ़ी डरावनी हैं। यह बात करती है कैसे जब व्यक्ति यीशु की यीशु को गिरफ्तार करने आया तो वह भाग गया और उसके शरीर पर एक सनी की चादर थी, इसलिए यह लबादा है। उसके नग्न शरीर पर सनी की चादर थी, लेकिन जब वह भाग रहा था तो उन्हें सनी की चादर को खींच लिया और वह नग्न बच निकला। यही बात मरकुस चौदह में कही गई है। और दयनीय देनदारों के बारे में भी, जब हम अपने लबादे खो देते हैं तो इसका मतलब है कि हम कर्जदार बन गए हैं।
आ, क्योंकि कर्ज के बजाय हम वास्तव में लबादा देते हैं। तो हम आ, तो हमें आ, ये याद दिलाता है कि हमारे सातवें आज्ञा अध्ययन की शुरुआत में शर्म के बारे में बात की गई थी, जो एक अप्राकृतिक स्थिति और अस्थिर मानसिक स्थिति है, जो तब होती है जब कोई व्यक्ति परमेश्वर के वचन को भूलकर और पाप करके पवित्रता खो देता है, और यह ठीक उसी से मेल खाता है जिसका हम आज अध्ययन कर रहे हैं। साथ ही हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि आ, मिशन वाले लोग हमेशा अपने वस्त्र पहनते हैं। सर्जन हमेशा स्क्रब पहनते हैं, पुलिस अधिकारी हमेशा पुलिस की वर्दी पहनते हैं, सैनिक हमेशा अपनी लड़ाई की वर्दी पहनते हैं। उसी तरह परमेश्वर के लोग भी अपने वस्त्र पहनते हैं। शमूएल याद है, जब वह छोटा लड़का था तब से उसने अपने वस्त्र पहने हुए थे। जब जोनाथन प्रेम व्यक्त करता है और वह दाऊद की रक्षा करना चाहता है तो वह वास्तव में अपना वस्त्र उतारकर दाऊद को दे देता है। और महायाजक हमेशा अपने मिशन को दर्शाने के लिए एपोद का यह वस्त्र पहनते थे। और मूसा ने एलीजार को हारून का वस्त्र पहनाया ताकि यह संकेत मिले कि महायाजक का पद अब उत्तराधिकारियों को सौंपा जा रहा है। और जब एलिया के स्थान पर एलीशा नबी को नियुक्त किया गया तो पैगंबर एलिया ने अपना वस्त्र एलीशा पर डाल दिया। और राजा हज़किय्याह के समय में शेबोन का अंगरखा जो राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष की तरह था, एलियाकिम को पहनाया गया। मैं चाहता हूं कि हम कुछ और आयतों को देखें ताकि यह वास्तव में हमारे दिलों में अंकित हो जाए कि कैसे मिशन वाले लोग हमेशा वस्त्र पहनते हैं और हमारा वस्त्र हमारे दिव्य मिशन को दर्शाता है। और याद रखें कि रेवरेंड पार्क ने हमेशा हमें याद दिलाया कि आ, मिशन वाले लोग कभी नहीं मरेंगे। आमीन। तो पहला शाम शमूएल दो का अठारह और अठारह से उन्नीस। अब शमूएल एक लड़के के रूप में लिनन अपोद पहने हुए प्रभु के सामने सेवा कर रहा था। वे महायाजक की तरह है और उसकी माँ उसके लिए एक छोटा सा बागा बनाती है जब वह अपने पति के साथ कान की बलि चढ़ाने आती है तो उसे कान से कान तक ले आती है। हमारे पास कई नए बच्चे पैदा होने हैं और कई नए बच्चे पहले ही पैदा हो चुके हैं। मैं प्रार्थना करता हूं कि यह आयत हमारे बच्चों के जरिए पूरी हो जाए। आमीन। छोटा बागा कितना अद्भुत है।
साथ ही पहला शमूएल अध्याय 18 में जोनाथन के बारे में एक बात की गई है और कैसे उसने अपने ऊपर के बागा उतार कर दाऊद को दे दिया, अपनी तलवार और धनुष सहित अपने कवच को अपनी कमर में बांधे हुए। आइए इस शेबना भाग पर चलते हैं। मुझे लगता है कि हमें बहुत से लोग, हम में से बहुत से लोग बाइबल पढ़ते हैं, पर हम इस आयत से उतने परिचित नहीं हैं। यह वास्तव में हमारे कपड़ों के हमारे लिए क्या मायने हैं, इस बारे में शक्तिशाली आयत है। यशायाह 22 का 15 से 21। मेरे स्वामी सर्वशक्तिमान यहोवा ने मुझसे ये बातें कही। उसने शेबना नाम के सेवक के उस शेबना नाम के सेवक के पास जाओ, वह महल का प्रबंध अधिकारी है। उससे पूछना, तू यहाँ क्या कर रहा है? क्या यहाँ तेरे परिवार का कोई व्यक्ति गड़ा हुआ है? यहाँ तू एक कब्र क्यों बना रहा है? यशायाह ने कहा, देखो इस आदमी को, एक ऊँचे स्थान पर यह अपनी कब्र बना रहा है। अपनी कब्र बनाने के लिए यह चट्टान को काट रहा है। हे पुरुष, यहोवा तुझे कुचल डालेगा। यहोवा तुझे बांधकर एक छोटी सी गेंद की तरह गोल बनाकर किसी और विशाल देश में फेंक देगा और वह तेरी वहाँ तेरी मौत हो जाएगी। यहोवा ने कहा, तुझे अपने रथों पर बड़ा अभिमान था, क्योंकि उस दूर देश में तेरे नए शासक के पास और भी अच्छे रथ हैं। उसके महल में तेरे रथ महत्वपूर्ण नहीं दिखाई देंगे। यहाँ मैं तुझे तेरे महत्वपूर्ण काम से धकेल बाहर करूँगा। तेरी महत्वपूर्ण काम से तेरा मुखिया तुझे दूर कर देगा। उस समय मैं अपने सेवक एलियाकीम को, जो हलकिया का पुत्र है, बुलाऊँगा और तेरा चोगा देकर उस सेवक को पहना दूँगा। तेरा राजदंड भी मैं उसे दूँगा। जो महत्वपूर्ण काम तेरे पास है, मैं उसे भी उसे ही दे दूँगा। वह सेवक यरूशलेम के लोगों और यहूदा के परिवार के लिए पिता के समान होगा। जैसा हम शलो की तेईसवीं महासभा के करीब पहुँच रहे हैं, हमें विभिन्न नेतृत्व के साथ नियुक्त किया जाएगा। मैं प्रार्थना करता हूँ कि ईश्वर हम हमें हमारे दिव्य मिशन का विशेष वस्त्र प्रदान करें। हम वे बने जो इस आशीर्वाद को प्राप्त करते हैं। क्योंकि मैंने यहाँ आयत 22 नहीं लिखा है, इसलिए कृपया सभी लोग बाद में यशायाह अध्याय 22 आयत 22 को देखें। तेईसवीं महासभा के माध्यम से वह आशीर्वाद हमारा हो। मैं आपको यह नहीं बताने जा रहा हूँ कि वह क्या है, ताकि आप उसे देख ना सकें। इसलिए मुख्य बात यह है कि ईश्वर ने हमें एक विशेष वस्त्र पहनाया है। आमीन। याद रखें कि ईश्वर ने यह विशेष वस्त्र पहले ही आप पर डाल दिया है, इसलिए यह ना सोचें कि मैं इतना नंगा हूँ कि मेरे पास यह वस्त्र नहीं है। इसलिए बाइबल हमें बताती है कि उसने पहले ऐसा कर दिया।
गलातियों अध्याय तीन के सत्ताईस, तुम में से जितने मसीह में बपतिस्मा लिए हैं, उन्हें, उन्होंने मसीह को पहन लिया है। यह विशेष वस्त्र जो उसने हमें पहनाया है, यह कोई और नहीं बल्कि वह स्वयं है, व्यवस्था का सिद्ध रक्षक यीशु मसीह। तो चलिए इस आयत के साथ समाप्त करते हैं। रोमियो अध्याय तेरह आयत चौदह, ग्यारह से चौदह। यह सब कुछ तुम इसलिए करो कि जैसे समय में तुम रह रहे हो उसे जानते हो। तुम जानते हो कि तुम्हारे लिए अपनी नींद से जागने का समय आ पहुँचा है, क्योंकि जब हमने विश्वास धारण किया था, हमारा उद्धार अब उससे अधिक निकट है। रात लगभग पूरी हो चुकी है, दिन पास ही है। इसलिए आओ हम उन कर्मों से छुटकारा पा लें जो अंधकार के हैं। आओ हम प्रकाश प्रकाश के अस्त्रों को धारण करें। इसलिए हम वैसे ही उत्तम रीति से रहें जैसे दिन के समय में रहते हैं। वह बहुत अधिक दावतों में जाते हुए खा पी कर धुत न हो जाए, हो जाओ। लुच्चेपन, दुराचार, व्यभिचार में न पड़ो, न झगड़े और न ही डाह रखें, बल्कि प्रभु यीशु मसीह को धारण करें और अपनी मानव देह की इच्छा को पूरा करने में ही मत लगे रहो। तो आइए हम अपने पिता परमेश्वर का धन्यवाद करें कि उन्होंने हमारे सारे शर्म को ढकने के लिए हमारे अनमोल प्रभु यीशु मसीह को हम पर डाल दिया, ताकि हम खुद को देखें और फिर एक दूसरे को देखें तो हमें याद दिलाया जाए और हम मसीह के कानून का पालन करने के लिए प्रोत्साहित और मजबूत हों। आमीन। तो अगले घंटे हम व्यभिचार की अवधारणा के इंजिल विस्तार के बारे में बात करेंगे। दूसरे शब्दों में, यह कानून वास्तव में हमारे जीवन पर कैसे लागू होता है। आइए प्रार्थना करें। हमारे पिता परमेश्वर, हम आपका बहुत धन्यवाद करते हैं कि आपने हमें, आपने हमारे साथ धैर्य रखा और हमें अपनी शुद्ध दुल्हन के रूप में पवित्र करने के लिए हमारे जीवन में निरंतर काम किया। एक दूसरे के साथ हमारे रिश्तों को आशीर्वाद देने के लिए भी आपका धन्यवाद। आपने हमें उन कलीसिया के निर्माण खंड के रूप में प्रत्येक पद पर रखा है जिसकी हम सेवा करते हैं, ताकि जब हम एक दूसरे को देखें तो हमें केवल मजबूत किया जाए और आपके कानून का पालन करने के लिए आ, याद दिलाया जाए, ताकि हम एक साथ पुजारी के इस शुद्ध साम्राज्य का निर्माण कर सकें। पिता, आज हम एक साथ आप आपके सामने स्वीकार करते हैं कि हम भुलक्कड़ हैं, हम अपर्याप्त हैं और हम कई बार और कई तरीकों से आपके कानून कानून का पालन करने में विफल रहते हैं। कभी-कभी लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं, यह इस बात से अधिक महत्वपूर्ण होता है कि आप हमारे बारे में क्या सोचते हैं। अतः पिता, विशेषकर जब यह कलीसिया तेईसवीं महासभा के निकट पहुँच रही है, विश, विश्वास के द्वारा हम सबको उस विशेष वस्त्र को प्राप्त करने में सहायता कीजिए, जिसे आपने पहले ही हमें पहनाया था। इस कृतज्ञता के साथ हमारे हृदय में इस शांति और कृतज्ञता के साथ, ताकि चाहे हम किसी भी पद और नेतृत्व में हों, पिता हमें आपके दिव्य मिशन को पूरा करने और उनमें से प्रत्येक को पूरा करने में सहायता कीजिए। हम आपको हमेशा हमारी प्रार्थनाओं को सुनने के लिए धन्यवाद देते हैं। हम आपको पुनः धन्यवाद देते हैं कि आपने हमें तैयार किया है और हमें आपकी दुल्हन बनाने के लिए अपने प्रेम में पिरोया है। यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते हैं, आमीन।